हेलो दोस्तों चलिए आपको और एक alcohol store, liquor store USA में लेके चलते हैं ये वाला फिर एक बार Total Wine का ही एक store है लेकिन ये Boston शहर में स्टापित है Boston जो Massachusetts State में आता है Total Wine is a national chain काफी बड़े होते हैं बहुत variety of liquor मिलते हैं यहां पे एक trolley पकड लें क्या चलो एक trolley पकड लिए एंड ये रेडी फोर छोटा सा shopping trip यह है entry स्टाफ यहां के काफी helpful होते हैं लेकिन यहां पे मेरे स्टाफ ने मुझे बाद में एक पकड लिया था और बोला वीडियो रोकरिंग मत करो पर काफी फुटेज मेंने खींच लिया है राइट साइड में आप देख सकते हो चेक आउट लेन है लेफ्ट में वाइन के साथ चालो होते हैं कुछ लिमिटेड स्पेशल है और यहां पे आपको वाटका दिख रहा है ब्लू बॉटल स्टाटिं स्काय वाटका पार सान-फ्रЦिस्को Além बेस वाटका से दिख वाटका ऑ सबस्त 5 वाटका मेरे पांट्ध मेरे होमार अमब हारमे स्काय वाटका का और एक बॉटल में मिल रहा है औरीक घुशिज में आप थेवर्सिछा मैंड्ड बैयर वाटका 27 नॉटलर का है Ciroc, again very popular vodka, जो कि 31 dollars में मिल रहा है, इपरेग गूज, of course, 27 dollars, जो regular है, I think 25 dollars है, neutral vodka, and यहाँ पर आपको mini bottles दिखा रहा हूँ, मैं miniature bottles collect करता हूँ, starting with यह सब विस्की liqueurs है, Jim Beam का भी liqueurs है, Evan Williams का है, and Southern Comfort, सब विस्की liqueurs है, 40% के less वाला alcohol volume, अभी यहाँ पर दिख रहे हैं, brandy, Hennessy brandy है, और काफी American brandy है, Largo Bay, mostly rum-based liqueurs बनाता है, Captain Morgan है, Bacardi के बहुत variety है, आपको price देखना है, तो pause करकर करके देख लीती है, यहाँ पर bourbon, Tennessee whiskey, काफी सारा है, Wild Turkey, 101, Larceny bourbon, Moonshine के चोटे-चोटे Mason jar bottle, जो वड़े cute लगते हैं, and अभी Scotch के miniature bottle, starting with Grange Stone, यह एक independent bottler है, बहुत सारे different Scotch blend बनाते हैं, फिर Shield Egg भी उसी काटेगरी में जाते हैं, लेकिन लेफ्ट में आप Glen Fiddick 12 और Glen Levit 12 देख सकते हो, प्राइस बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, Shivers 12, Dewars, Black Label, Red Label, $199 का था, मैंने उठा लिया एक मेनी अपने collection में, क्योंकि बड़ा बॉटल शायद मैं नहीं खरीदू इसका, नीचे Canadian विस्की है, Crown Royal है, Canadian विस्की है, Sea Graham का विस्की है, Windsor विस्की है, और फिर नीचे Irish विस्की दिख रहा है, यहाँ पे, Vodka-based, बहुत सारे miniature bottle है, Vodka-based liqueurs भी भरती है, यहाँ पे Absolute का बहुत सारा है, Siroc का है, Sweatka का है, और यह वाला काफी interesting लगा मुझे, Alien, Outer Space Vodka, Alien bottle के साथ, और नीचे और कुछ variety है यहाँ पे, फिर यहाँ पे और सारे बहुत random liqueur bottles है, Rum-based liqueur and so on, Kampari है, जो बहुत सारे cocktails में यूज होता है, Conthru again, widely used in cocktail recipes, Yeager Meister, जो कि I think इंडिया में काफी popular है, यह एक sampling session है, unfortunately कोई नहीं था, तो मैं कोई भी यह इन bottle में कोई भी टेस्स नहीं कर पाया, fine and rare selection, जो शायद most of us के उकाद के बाहर है, वैसे यह वाला section इतना कोई नहीं है, $2.20, $3.30, 29-year-old, Glen Faudry, Jura का $21 है, $200 के असपास, Aberfeldy का $21, $200 के असपास, अब यह रहा पुरा उकाद के बाहर, Macallan का, I don't know कितनी साल का है, यह अब Macallan का number 6, $4,400, फिर जलते हैं, Highland Scotch, regular whiskey, Dalmore 12, Dalmore Portwood Finish, $12, $65 है, Glen Droneer 12, $66 है, Glen Moranji के बहुत सारे options है, 14-15, यह वाला original, $43 का है, and Glen Farg Class का बहुत सारे सेरीज है, 10 साल, 12 साल, 105 का स्ट्रेंट, 10 साल का $50 का है, and 17 का भी, राइट सेंड में अब देख सेकते हो, Glen Farg Class, 17, Space Side में, Avalor का Abunad है, जो कि $82 का है, Avalor 12 is $53, जो कि थोड़ा कॉसली प्राइस है, Craig Alec की 13 years, $58, ये एक यूनिक फ्लेवर के साथ आता है, I am yet to try that, ये कौन सा कंपनी है, मैं पहली बार देख रहा हूँ, I don't know, Balneiland, Balneiland, I don't know, Glen Fiddick 15, Glen Fiddick 12, $66 and $46 respectively, बड़े बॉटल्स भी है, and यहां पर Balvenie, 12 years old $56 है, Glen Livet $47 है, Singleton $34 है, Isla के एरिया में चले, तो पहले तो Shieldic का कुछ वराइटी बॉटल्स है, यहां पर अच्छी लो लेंड और आइलेंड मिला के है, बोथन लो लेंड एक है, $35 अच्छे प्राइस में मिल रहा है, कोई एच स्टेटमेंट नहीं है लेकिन, लागवलीन $8, $49, लागवलीन $16, $85, लफ्रोएक 10 is $58, अच्छे प्राइट 10 $57, और भी वराइटी अच्छे अच्छे लेंड का, गलन किंशी 12 is $72, तलिसकर 10 57, किल्होमन माकिर बे $65, फिर प्रोकलाडिक, क्लासिक, लाइटी $53, पुनहाबिन 12 years is $73, यह का स्टेंट है, 12 years is $60, यहाँ पर, और इंडिया पर चलते हैं, इंडियन विस्की, अमरूत फ्यूजन का प्राइस मुझे यहाँ पर सबसे अच्छा लगा, तो मैंने उठा लिया, $64 का, तो मैंने बॉस्टन से ही खरीजा था, $47, अमरूत प्रेडिशनल, और भी बहुत सारे वेराइटी है, अदंबं है $115, तो सबसे कॉस्टली वर्जन था, कैमेट का प्राइस तो यहाँ पी नहीं लिखाता, बड़ आराउंड $50 होता है, पॉल जॉन का क्लासिक है, पीटेड है, पीटेड कास्ट रिंथ है, 55.5%, $80 का है, और बड़ भी $97, रामपुर डबल कास्क, $98, काफी कॉस्ली है, और ये टू टाइगर सिंगिन विश्की एक मिलता है, पता नहीं क्या है ब्लेंड विश्की, मैंने कभी नहीं नाम सुना है, आपको पता है तो बताना मझे, कैवलान टाइवान विश्की यहां पे है, ब्लेंडेट स्कॉच विश्की के तरफ चलते हैं, बालेंटाइन्स $23, शिवर्स 12 $30, थोड़ा कॉस्ली तो है बॉस्टन का मार्केट, 18 येर्स शिवर्स इस $70, कटी सार्थ $22, तो मैं जल्दी जल्दी से थोड़ा आपको बियर का आईल दिखा देता हूँ, बहुत सारे बियर ऑप्शन होते हैं अमेरिका में, बहुत पीते हैं यहां पे, यह पर लप साइड में craft बियर है, राइट साइड में थोड़ा popular बियर है, मेरा फेवरेट ब्लू मोन आपको दिख रहा होगा, बढ़ हां, यह था मेरा छोटा सा टूर आफ टोटल वाइन बॉस्टन, आपको कैसा लगा बताईएगा, आपको अगर ऐसा ही वीडियो देखना है, तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, I'll work on it और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, I will see you the next time, टाटा, गुडबाई.